नमस्कार दोस्तों, तो आज हमारा Nematology का एक क्लास है। एक क्लास में आपकी सारी Nematology कंप्लीट जो है हो जाएगी। तो हम जो है तीन क्लास Genetics की ले चुके हैं और ब्रीडिंग की भी हमको तीन क्लास लेनी पड़ी थी, यहाँ पर एक क्लास हमको बढ़ानी पड़ी थी। Pathology और Nematology की तीन क्लासेस हो चुकी हैं। आज हमारी ये लास्ट क्लास है जिसमें Nematology आपकी फाइनली खत्म हो जाएगी। इसके बाद आपका Entomology का सेशन स्टार्ट होगा। ठीक है, 45 डेज़ में हमारा ये जो है सेशन खत्म करना है। ठीक है, तो उसको हम फॉलो कर रहे हैं। 45 दिन में हमको क्या करना है, Nematology मतलब कंप्लीट Agriculture का रिवीजन करना है। किसके लिए? DHO के लिए। जितना भी DHO के सिलेबस में है वो सारा आपका 45 दिन में रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा आप क्लास को शेयर करिए जिससे क्या हो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके जो DHO की तैयारी करते हैं। और हर हफ्ते में एक आपको जो है टेस्ट देने को मिलेगा जिसमें 40 क्वेश्चन जीएस के रहेंगे और चालीस अस्सी क्वेश्चन जो है हमारे Agriculture के रहेंगे। ठीक है, उस जो वीडियो हमारा बनेगा जो उसका पीडीएफ भी आपको जो है, जो टेस्ट पेपर है उसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा आपको हमारे। ठीक है, जिसका लिंक टेलीग्राम और व्हाट्सएप का लिंक हमारे जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास हमारा क्या, Nematology, जो हमारी लास्ट क्लास Pathology Nematology वाले सेशन की है। तो बात करें अगर Nematology की, तो Nematology क्या है, एक ब्रांच है किसकी, बायोलॉजी की एक ब्रांच है, which include a group of animal called nematode. उसमें क्या आते हैं, ग्रुप ऑफ एनिमल्स होता है जिसमें nematode आते हैं। मतलब तो बायोलॉजी में हम दो चीज़ों का अध्ययन करते हैं, एक तो करते हैं एनिमल का, एक करते हैं प्लांट्स का। ठीक, जब प्लांट्स का अध्ययन करते हैं तो उसे बॉटनी कहते हैं, एनिमल्स का करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, जूलॉजी कहते हैं। तो जूलॉजी का एक पार्ट है जिसको हम कहते हैं Nematology, जिसमें हम करते हैं nematodes का अध्ययन। ठीक है, एनिमल्स के अध्ययन में एक nematode का भी अध्ययन करते हैं हम लोग। ठीक है, तो क्या करते हैं, nematodes का अध्ययन करते हैं। nematode स्टडीड अंडर हेलमिंथोलॉजी, और इनके अध्ययन को क्या कहा जाता है, हेलमिंथोलॉजी कहा जाता था अर्ली स्टेज में, यानी बहुत पहले जो है nematode के अध्ययन को हम लोग क्या कहते थे, हेलमिंथोलॉजी कहते थे, Nematology नहीं कहते थे। उसके बाद क्या हुआ, हमने थोड़ा सा और इसके बारे में जांच पड़ताल की तो हमें क्या पता चला कि भैया ये तो एनिमल्स में भी अटैक करता है, पैरासाइट के रूप में रहता है, और प्लांट्स में भी पैरासाइट के रूप में रहता है। तो अगर वो अब अब हम क्या करते हैं कि nematode अगर क्या कर रहा है, मैन या एनिमल में अगर वो पैरासाइट के रूप में रह रहा है तो उसको हम लोग अभी भी हेलमिंथोलॉजी में पढ़ते हैं, लेकिन अगर वो प्लांट पैरासाइट है तो उसको हम पढ़ते हैं Nematology में। ठीक, अगर एनिमल और मैन में इफेक्ट कर रहा है तो किस में पढ़ेंगे, हेलमिंथोलॉजी में पढ़ेंगे, अगर प्लांट्स में कर रहा है तो Nematology में पढ़ेंगे। ठीक, तो हमको पढ़ना है किसमें, प्लांट्स में, क्योंकि हम भैया Agriculture वाले हैं तो हम पढ़ेंगे Nematology के अंदर इसको। ठीक, और जो वर्ड nematode है, द टर्म nematode कहाँ से आया है, ग्रीक शब्द से आया है। ठीक, नेमेटोडा हमारा कहाँ से आया है, ग्रीक शब्द से आया है, जिस जो दो शब्दों से मिलकर बना है, किससे किससे, निमेटोस और इडियोस। किससे किससे, निमेटोस और इडियोस से मिलकर बना है, निमेटोस और इडियोस। निमेटोस का मतलब होता है थ्रेड, थ्रेड मतलब क्या, धागा।
धागे जैसी संरचना होती है क्योंकि इसकी, और इडियोस का मतलब होता है फॉर्म, यानी धागे जैसी संरचना, मतलब क्या है, थ्रेड लाइक ऑर्गेनिज्म, धागे नुमा संरचना, या इसी को हम बोलते हैं थ्रेडवार्म भी nematode को हम इसीलिए बोल देते हैं कि धागेनुमा संरचना कुछ ऐसा पाया जाता है, ऐसा होता है भैया, है पतला पतला सा, और बीच में इसे एक रह किस टाइप की किसकी खिंची होती है, ठीक, ऐसा हमको कुछ दिखाई देता है, बहुत छोटा सा होता है, मतलब आंखों से नहीं दिखाई देता है, सूक्ष्मदर्शी देखना पड़ता है। तो nematode आर, अब उनकी कुछ संरचना के बारे में जान लो कैसे होते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, मतलब इनके ऊपर क्या होता है, तीन लेयर चढ़ी होती हैं, ठीक। ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब क्या है, तीन लेयर चढ़ी हैं। दूसरी बात, बाइलेटरल सिमेट्रिकल होते हैं। बाइलेटरल सिमेट्रिकल का मतलब क्या होता है, अगर इनको क्या किया जाए, जैसे मान लो ये ऐसे ऐसे हैं, अगर इनको बीच से बराबर बांट दिया जाए, इसे फाड़ा जाए, तो जो है पूरा जितना भी इनके अंदर मैटर पाया जाता है वो फिफ्टी फिफ्टी दो भागों में डिवाइड हो जाएगा। जैसे ह्यूमन भी क्या होता है, ह्यूमन भी होता है क्या, बाइलेटरल सिमेट्रिकल होता है। अगर ह्यूमन को बांटा जाए तो हम अगर बीच से काट दें तो एक नाक का नथुना इधर जाएगा, एक इधर जाएगा, एक आंख इधर जाएगी, एक इधर जाएगी, तो हमारा क्या है, शरीर एकदम बराबर बांटों में एकदम बट सकता है, तो उसे हम बोलते हैं बाइलेटरल सिमेट्रिकल, ठीक। मल्टी सेलुलर होता है, बहुकोशिकीय है, अनसेगमेंटेड होता है, नहीं खंडों में शरीर नहीं बटा होता है। माइक्रोस्कोप से हम देखते हैं सिंगल कैविटी होती है, मतलब एकल गुहा वाला होता है भैया, अनसेगमेंटेड होता है। इसमें कोई मतलब जैसे केचुए में क्या होता है, खंड बटे होते हैं, ठीक है, ऐसे खंडों में बटा होता है शरीर, ऐसे इसमें कोई खंड नहीं होते हैं, दिखता वैसा ही है। अगर माइक मतलब इसके देख, माइक्रोस्कोप में हमको देखना पड़ेगा क्योंकि माइक्रोस्कोपिक है, छोटा सा होता है, बहुत दिखता नहीं आंखों से। तो माइक्रोस्कोप में जब हम देखते हैं इसको तो हमको ऐसे नहीं कि मतलब दिखाई दे जाए, तो हमको क्या दिखाई देगा, एक ऐसे केचुए जैसा दिखाई देगा, लेकिन उसमें क्या होता है, केचुए जैसे ऐसे खंड नहीं बने होते हैं, इंसेक्ट जैसे खंड नहीं बने होते हैं। इंसेक्ट और केचुओं में क्या होता है, खंड बने होते हैं, तो ये अनसेगमेंटेड होता है। The body is covered by tough cuticle, इसके शरीर के ऊपर क्या पाई जाती है, टफ क्यूटिकल पाई जाती है, जो कहाँ से निकलती है, एपिडर्मल सेल से निकलती है। ऐसे हमारा जो हमारे इंसेक्ट होते हैं उसमें भी जो बॉडी क्यूटिकल से ढकी होती है वो भी एपिडर्मल हाइपोडर्मल सेल से निकलती है, ठीक। तो ये जो एपिडर्मल सेल्स होती हैं उनमें क्या पाया जाता है, ग्लैंड्स पाई जाती हैं, ग्रंथियाँ पाई जाती हैं। उसमें एक पाई जाती है क्या, हमारी मोल्टिंग ग्लैंड पाई जाती है, जिससे हमारा क्या होता है, क्यूटिकल का सराउंड होता है, क्यूटिकल उससे हमारी निकलती है, ठीक। Mouth opening is usually interior, मुंह जो होता है इनका अंदर की ओर खुलता है, बाहर की ओर ओपन नहीं होता है, अंदर की ओर खुलता है। क्यों ऐसा होता है, क्योंकि भैया इनके जो सराउंडेड बाय लिप्स, क्योंकि ये क्या होता है, लिप्स के द्वारा क्या होता है, बाहर से बंद होता है, अंदर की ओर इनका मुंह खुलता है, ठीक। और इनके होंठ जानते हो कितने पाए जाते हैं, इनके होंठ पाए जाते हैं छः, छः ठो होंठ पाए जाते हैं, तुम्हारे दो इनके छः, समझे। मतलब इतना छोटा सा होगा कि दिखेगा नहीं आंखों से, लेकिन भैया होंठ कितने होंगे, छः, समझे। आगे बात समझो, the mouth is followed by stoma, और माउथ कैविटी। अब मुंह के बाद क्या स्टार्ट होता है, माउथ के बाद स्टार्ट होता है इनका जो अगला पार्ट, उसे हम बोलते हैं माउथ कैविटी। क्या बोलते हैं, माउथ कैविटी, या इसी को हम बोलते हैं स्टोमा। जो स्टोमा हमारा होता है उसमें क्या होता है, स्टोमा में या माउथ कैविटी में हमारे पाए जाते हैं स्टाइलेट। ठीक, स्टोमा में स्टाइलेट पाए जाते हैं। वो स्टाइलेट क्या करते हैं, plant parasitic nematode में पाए जाते हैं, जो क्या करते हैं, पियर्स करने का, पियर्स मतलब क्या, चुभाने का, चुभाने का काम करते हैं। स्टाइलेट, स्टाइलेट क्या करते हैं, चुभाने का काम करते हैं। इससे क्या होगा, जहाँ पे इनका जो खाना होगा सेलवाल उसकी होगी, सेलवाल को क्या करेंगे, चुभा देंगे उसमें अपना वो स्टाइलेट, और चुभा के क्या करेंगे, उसी से भैया खाना इंजेस्ट करेंगे, यानी खाएंगे, मजा करेंगे, खूब पार्टी उड़ाएंगे, दावत करेंगे। ठीक, स्टोमा के बाद क्या पाया जाता है, ईसोफेगस पाया जाता है। उसके बाद क्या पाया जाता है, इंटेस्टाइन पाया जाता है, फिर रेक्टम पाया जाता है, फिर लास्टली हमारा क्या पाया जाता है, एनस पाया जाता है। ये सब तो मतलब नॉर्मल भाग हैं जो सब में पाए जाते हैं, इंसेक्ट में भी पाए जाते हैं। ठीक, मतलब क्या है, सबसे ऊपर माउथ पाया जाएगा, उसके ऊपर क्या बात क्या पाया जाएगा, माउथ कैविटी पाया जाएगा। अगर मुंह से हम एंटर करेंगे तो क्या पाया जाएगा, माउथ कैविटी पाया जाएगा। माउथ कैविटी में हमारा क्या पाया जाएगा, स्टाइलेट पाया जाएगा माउथ कैविटी में ही, जो क्या करता है, जो, अ, मतलब पियर्स करने का काम करता है, खाने में चुभाने का काम करता है, जिससे सेलवाल को भेद के होस्ट के अंदर से खाना इंजेस्ट कर पाएँ। उसके नीचे हमारा माउथ कैविटी के नीचे क्या पाया जाता है, ईसोफेगस पाया जाता है। ईसोफेगस के नीचे हमारा क्या पाया जाता है, आंत पाई जाती है, इंटेस्टाइन पाया जाता है। फिर हमारा क्या पाया जाता है, रेक्टम पाया जाता है। रेक्टम के बाद हमारा क्या पाया जाता है, एनस पाया जाता है। ठीक, इतना पार्ट जो है इसके पूरे क्या है, एक खाने का सिस्टम पूरा है, माउथ कैविटी से लगा के तुम्हारा कहाँ तक, एनस तक। इसके बाद मेल जो होते हैं हमेशा छोटे होते हैं, किससे, फीमेल से इसमें छोटे पाए जाते हैं। मतलब लंबाई की बात हो रही है तो हमारे जो फीमेल्स होती हैं कुछ ऐसे बनी होती, सीधी सीधी ऐसे, और मेल जो हमारे होते हैं कुछ ऐसे मुड़े हुए होते हैं। ठीक, ऐसे कुछ हमको दिखते हैं। तो ये हमारे क्या होते हैं, छोटे होते हैं, ये ज़्यादा लंबी होती है फीमेल जो होती है। और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है, या तो भैया इनमें एक ओवरी पाई जाती है या तो दो ओवरी पाई जाती हैं। ठीक, या तो एक या तो दो ओवरी पाई जाती हैं। नर्वस सिस्टम जो हमारा होता है और एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है। नर्वस सिस्टम इसमें हमारे क्या ग्लैंड्स वगैरह पाई जाएंगी पूरी, एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक, ये दोनों पाए जाते हैं, ये उपस्थित हैं। लेकिन सर्कुलेटरी सिस्टम यानी ब्लड सर्कुलेशन जो हमारा है और रिस्पिरेटरी सिस्टम मतलब श्वसन क्रियाएं जो हैं, ये सर्कुलेटरी सिस्टम और रिस्पिरेटरी सिस्टम इसमें नहीं पाया जाता है। इस चीज़ को ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नर्वस सिस्टम, एक्सक्रीटरी सिस्टम पाया जाएगा, सर्कुलेटरी और रिस्पिरेटरी सिस्टम नहीं पाया जाएगा। ठीक, आल parasitic nematode, जो हमारे जितने भी plant parasitic nematode होते हैं उनमें क्या होता है भैया, कहाँ से स्टार्ट करते हैं, अंडे से स्टार्ट करते हैं, अंडा देने से, एक डिपॉजिट से नहीं स्टार्ट करते हैं। ठीक, एक डिपोजिशन होगा, उसके बाद क्या होगा, फीमेल में भैया फीमेल करती हैं, फीमेल क्या करती हैं, प्लांट टिश्यूज़ में अंडे दे देती हैं, और प्लांट टिश्यूज़ में या सॉइल में भी दे सकती हैं, प्लांट के टिश्यूज़ में देंगे या तो सॉइल में देंगी, सिंगली देंगी या तो ग्रुप में देंगी, या तो एक अंडा देंगी या तो कई सारे अंडे देंगी, ठीक, कुछ भी हो सकता है। और या तो प्लांट टिश्यूज़ में या तो सॉइल में अंडे देती हैं। उसके बाद क्या होगा भैया, The larvae are formed within the egg. अब लार्वी क्या करेगी, अंडे के अंदर ही बन गई। अंडा भैया कहाँ दिया गया, या तो प्लांट की टिश्यू में दे दिया गया या तो ज़मीन में दे दिया गया। इनमें क्या हुआ, लार्वी अंदर ही तैयार हो गई अंडे की। उसके बाद हैचिंग हुई, जब हैचिंग हुई तो उसके बाद क्या हुआ, जुवेनाइल बाहर निकलेगा भैया, जवान पट्ठा बाहर निकला लार्वा। अब जब जवान पट्ठा बाहर निकला तो कहाँ जाएगा, खाने की तलाश में निकल लेगा। प्लांट टिश्यूज से क्या करेगा, फीडिंग के लिए खाने की तलाश में निकलेगा। जब खाने की तलाश में निकला तो भैया क्या किया, खाना वाना कुछ दिन खाया, कुछ दिन खाया, जब खाना वाना तगड़ा हो गया तो लार्वी में क्या हुई, चार मोल्टिंग हो जाएंगी, चार बार मोल्टिंग हो जाएगी। मोल्टिंग क्या होता है, इनके ऊपर का क्या होता है, जो खोल होता है वो उतरता है, नई खोल चढ़ती है। इससे क्या होता है, इनमें जो विकास की प्रक्रिया, वृद्धि की प्रक्रिया वो होती है, ठीक। इसीलिए इनसे मोल्टिंग से ही क्या होगा, इनका साइज बढ़ेगा, साइज बढ़ेगा, साइज बढ़ने से क्या होगा, धीरे धीरे क्या बनेंगे, चार मोल्टिंग के बाद एडल्ट बन जाएंगे। एडल्ट बन गए, plant parasitic nematode adult हो गया भैया, चार मोल्टिंग लगती है इसमें। अब फाइटोनिमेटोड में इंटर इनटू द होस्ट, अगर भैया क्या होगा, मान लो ये प्लांट लगा है, ये प्लांट लगा है, इसमें क्या करे तो nematode हो इसकी जड़ में घुस जाए अंदर, ठीक, जड़ में घुस के जहाँ खाता हो, कुछ लोग जड़ ही खाते हैं, कुछ लोग घुसेगा जड़ से ही, ठीक, एंटर करेगा जड़ से ही, जड़ से एंटर किया। अब जड़ से एंटर करके मान लो ये पत्ती खाने वाला है तो क्या करेगा, ऐसे अंदर अंदर क्या करेगा, पत्ती के अंदर चला जाएगा, ठीक। ऐसे जो होते हैं हमारे, ऐसे कहलाते हैं इंडो पैरासाइट, ठीक। कुछ होते हैं भैया क्या करते हैं, जड़ के पास ऐसे बने हैं, ऐसे जड़ के बाहर ही कुरुद कुरुद के खा रहे हैं, बाहर ही खुद बैठे रहेंगे, तो उसको कहते हैं एक्टोपैरासाइट। तो दोनों प्रकार के पाए जाते हैं, कुछ इंडो पैरासाइट nematode होते हैं, कुछ एक्टोपैरासाइट nematode होते हैं। बात समझ में आई? आगे बात करते हैं, अब History की बात कर लेते हैं। तो आपको क्या समझ में आया, पूरा स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया, कैसे वो हमको दिखाई देते हैं, उनकी क्या समझ में आ गई संरचना। अब हमको लगता है ब्रीफ अध्ययन आप nematode के बारे में समझ चुके हैं, क्या क्या nematode में होता है, ठीक। अब History थोड़ी सी जान लें इनकी खोज वोज के बारे में। तो भैया एक साइंटिस्ट है जिनका नाम है हिप्पोक्रेटस। हिप्पोक्रेट्स जो हमारे हैं इनको कहा जाता है भैया किसका, मेडिकल साइंस का पप्पा कहा जाता है। जो डॉक्टर बनते हैं एमबीबीएस करके उनको हिप्पोक्रेट्स की कसम दिलाई जाती है कि खाओ हिप्पोक्रेट्स की कसम कि तुम जो है सबका इलाज करोगे, हैं, तो ऐसे हिप्पोक्रेट्स की कसम खिलाई जाती है। हिप्पोक्रेट्स तो मर गए तो कसम खिलाने से कोई फ़ायदा है नहीं वैसे। तो हिप्पोक्रेट्स ने क्या किया था, सबसे पहले पिनवार्म की खोज की थी। किसकी, पिनवार्म भैया, पिनवार्म की खोज की थी। और पिनवार्म का साइंटिफिक नेम क्या था, इटेरोबियस वर्मीकुलरिस, ठीक, क्या होता है, इंटेरोबियस वर्मीकुलरिस, ठीक। तो ये हमारा होता है किसका, पिनवार्म का। तो पहला nematode जो खोजा गया था ये खोजा गया था। उसके बाद आते हैं लीनियस का, जो हर जगह अपना ज्ञान देने पहुंच जाते हैं अपनी सिस्टमा नेचुरी में। पता नहीं इन्होंने अपने दस एडिशन जो सिस्टमा नेचुरी के लिखे कितना ज्ञान उसमें पेल दिया है, हर चीज़ में पहुंच जाते हैं। तो कार्ल लीनियस ने सत्रह सौ पचासी में जो सिस्टमा नेचुरी लिखी थी उसमें भैया इन्होंने क्या किया था, जेनरा इसका पहला बताया था, ठीक। मतलब उसमें क्या किया था, nematode का भी जेनरा उसमें मतलब वंश शामिल किया था, बहुत सारे वंश बताए थे nematode के, ठीक, लीनियस काका ने।
इसके बाद आते हैं नीधम। नीधम ने जो क्या किया था, पहला प्लांट parasitic nematode खोजा था। जो प्लांट में ये जो हो रहे थे पिनवार्म में सब एनिमल में है, ठीक, लेकिन ये पहला plant parasitic nematode किसने खोजा था, नीधम ने खोजा था। कब, 1743 में, ठीक। इन्होंने जो plant parasitic nematode खोजा वो कौन सा खोजा था, उसे बोलते हैं ईयर कॉकिल या सीड गाल nematode. इन्होंने गेहूं में भैया देखा कि सीड गाल nematode है, कहाँ देखा, गेहूं में, गेहूं के सीड में भैया इनको मिल गया सीड गाल nematode. सीड को क्या कर दे रहा था, ऐसे मोटा कर दे रहा था, ठीक, खोखला होता था अंदर से एकदम। तो ऐसा nematode इन्होंने जब देखा तो क्या हुआ, उसका नाम साइंटिफिक क्या है, इंगुइना टिट्साई है। सीड गाल nematode का क्या नाम है, इंगुइना टिट्साई। इसको सबसे पहले खोजा था नीधम ने 1743 में। ये पहला plant parasitic nematode खोजा गया है इंगुइना टिट्साई, विब्रियो टिट्साई इसको जो है कहा था नीधम ने, बाद में इसका नाम बदल के इंगुइना टिट्साई रख दिया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस चीज को याद रखिएगा, ठीक। Nematology से अगर क्वेश्चन आता तो ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका अभी तक यही बना जितना हम अभी तक पढ़ाए हैं आपको। आगे बात करते हैं बर्कले के बारे में। बर्कले ने 1885 में क्या किया, एक और nematode खोज दिया जिसे हम कहते हैं रूट नाट nematode, ठीक। रूट नाट nematode जो है 1855 में खोजा। रूट नाट nematode का साइंटिफिक नेम क्या है, मिलेडोगाइन स्पीसीज, ठीक। इसको कहाँ खोजा था, ये भैया क्या कर रहे थे, इंग्लैंड में थे। इंग्लैंड में क्या कर रहे थे, खीरा उगा रहे थे। खीरा उगा रहे थे कहाँ, ग्रीन हाउस में। अब एक ग्रीन हाउस क्या होता है, कंफ्यूजन वाली बात तो ये आ गई, ग्रीन हाउस क्या होता है। ग्रीन हाउस भी जान लो यहाँ पर, क्योंकि ये भैया क्लाइमेट वाला पोर्शन है, ये भी आना है हमारे एग्जाम में। तो ग्रीन हाउस क्या होता है बता दें आपको। जैसे मान लो क्या होता है कि ये भैया पृथ्वी की सतह है, ठीक, ये हमारे सूरज काका हैं। अब सूरज काका जो हमारे हैं क्या करते हैं, अपनी रोशनी भेजते हैं भैया कहाँ, पृथ्वी पे, ठीक। अब पृथ्वी पे रोशनी भेजते हैं, जितनी रोशनी है मान लो 100 यूनिट रोशनी हमको भेजे ये लाइट एनर्जी जिसे हम लोग बोलते हैं, अब वो हमारी क्या करती है, रिफ्लेक्ट कर जाती है, ठीक। ये भेजते किस फॉर्म में है हमको, भेजते हैं हमको शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में, सूक्ष्म तरंग विकिरण के रूप में। और ये बाहर किस रूप में जाती है, लॉन्ग वेव रेडिएशन के रूप में बाहर चली जाती है। ये होती नॉर्मल व्यवस्था, होनी चाहिए थी यही, 100 यूनिट आए और 100 यूनिट इसी से निकल जाए भैया, कुछ रिफ्लेक्ट कर जाए 35 यूनिट उसी फॉर्म में 65 यूनिट निकल जाए लॉन्ग वेव रेडिएशन में। लेकिन हुआ क्या भैया, यहाँ तो रहते इंसान, और इंसान तो सीधा शरीफ आदमी है नहीं। हमने किया प्रदूषण, प्रदूषण किया तो क्या यहाँ पर किया, सी ओ टू पैदा कर दिया, ठीक, और क्या पैदा कर दिया, सी एच फोर पैदा कर दिया, नाइट्रस ऑक्साइड पैदा कर दिया, सी एफ सी पैदा कर दिया। ये हमने सब क्या कर दिया, गैसें बना दी। अब भैया सूर्य से किरणें आई, हमने यहाँ गैस का बादल अपना बना के रखा है, ठीक, जिसे हम बोलते हैं ग्रीन हाउस गैसेस, ठीक। अब सूर्य से किरण यहाँ आई, रिफ्लेक्ट होकर इसे बाहर जा रही थी, ग्रीन हाउस गैस भैया बंदूक लेके खड़ी थी, वहीं रोक ली, इसको जाने नहीं दी ऊपर। अब वो ऊपर जाने नहीं दी तो फिर बेचारी नीचे आ गई। इससे क्या हुआ, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, इससे हो रहा है पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, जिसे हम लोग बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग।
ठीक, इसी को बोलते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट, क्योंकि ये गैसेस जो होती हैं बोलते हैं ग्रीन हाउस गैसेस। ये तो हो गया नॉर्मल क्लाइमेट का प्रोसेस। अब इसमें हम सब्जी कैसे उगा रहे थे, कह रहे खीरा उगा ले रहे हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, ऐसा ग्रीन हाउस हम खुद बना ले रहे हैं। अपने घरे क्या कर रहे हैं, कांच का घर बना रहे हैं, ठीक, कांच का घर बना रहे हैं, उसमें ऐसा सिस्टम बना रहे हैं कि भैया सूर्य की रोशनी अंदर आए लेकिन रिटर्न होके बाहर ना जा पाए उसके अंदर से, तो क्या होगा, वहाँ का टेम्परेचर जो होगा बढ़ा रहेगा। अब भैया खीरा होता गर्म जगह पे और इंग्लैंड है ठंडी जगह, वहाँ खीरा पैदा नहीं हो पाएगा। तो उन्होंने क्या किया कि ऐसा सिस्टम बनाया कि भैया यहाँ का टेम्परेचर अपने हिसाब से हमको मेंटेन रखना है, जितना हम चाहेंगे उतना टेम्परेचर इसमें मेंटेन कर लेंगे। तो कोई भी फसल किसी भी मौसम में हम अब उगा सकते हैं ग्रीन हाउस के अंदर, ये फायदा ग्रीन हाउस का है। तो इसी में हम क्या किए भैया, खीरा लगा रहे थे इंग्लैंड में, इंग्लैंड में खीरा लगा रहे थे, इसी को बोलते हैं ग्रीन हाउस। ठीक, ग्रीन हाउस क्या है, जिसमें हम सब्जी उगाते हैं, घर बना लिए कांच का, ठीक। और ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है, जो भैया नुकसान हो रहा हमारा क्या पर्यावरण में, जो हमारा ग्रीन हाउस इफेक्ट के कारण क्या हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जिसे हम क्या बोलते हैं, वैश्विक तापन। ठीक, तो इंग्लैंड में ग्रीन हाउस में उगा रहे थे खीरा, उसी खीरे में इनको मिल गया क्या, मिलेडोगाइन मिल गया क्या, मिलेडोगाइन, जिसे हम बोलते हैं रूट नाट nematode, बर्कले ने इसको खोजा था। आगे बात करते हैं, आगे है कुहन काका। कुहन काका ने कहा अठारह सौ सत्तावन की, इधर तो भारत में चल रही थी क्रांति अठारह सौ सत्तावन की, उधर कुहन का कर रहे थे, उधर भैया स्टेम और बल्ब में nematode खोज रहे थे। ठीक, ये भैया प्याज में इन्होंने एक nematode खोज लिया ऑनियन में, ठीक, कौन सा, स्टेम एंड बल्ब nematode, जिसे हम बोलते हैं डाइटेलेंचस डिप्सेसी। साइंटिफिक नेम क्या है, डाइटेलेंचस डिप्सेसी। देखो भैया साइंटिफिक नेम आपको याद करना बहुत जरूरी है, कहानी तो हमसे एक बार में याद हो जाएगी, लेकिन भैया साइंटिफिक नेम आपको कॉपी पे नोट करने पड़ेंगे तभी आप याद कर पाएंगे, तो इनको याद आपको करना पड़ेगा। ठीक, आगे बात करते हैं, अठारह सौ उनसठ में आए सैट्स। तो सैट काका थे, उन्होंने क्या किया, शुगर बीट nematode खोज दिया, शुगर बीट सिस्ट nematode, कहाँ खोजा, हेटेरोडोरा सैटी में। ठीक, आगे बात करते हैं अठारह सौ पैंसठ में एच सी बेस्टियन आ गए। एच सी बेस्टियन जो हमारे हैं, इनको हम कहते हैं फादर ऑफ Nematology. ये भैया Nematology के पप्पा हैं बेस्टियन। इन्होंने एक किताब लिखी थी बड़ी गजब की, जिसका नाम था मोनोग्राफ ऑफ एंगुइलिडी। एंगुइलिडी जो किताब थी भैया इनकी, मोनोग्राफ ऑफ एंगुइलिडी, बेस्टियन की बड़ी गजब की थी, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, फादर ऑफ Nematology कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फादर ऑफ Nematology कौन है, एच सी बेस्टियन है। वहीं अब बात करें फादर ऑफ अमेरिकन Nematology कौन है, तो अमेरिकन Nematology की एन ए कॉब है। ठीक, एन ए कॉब किसके हैं, अमेरिकन Nematology के, और वैसे नॉर्मल Nematology की अगर बात करोगे तो बेस्टियन है। दोनों याद कर लो, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। ठीक, कई बार पूछे गए हैं बी एच यू वगैरह के एग्जामिनेशंस में। आगे बात करते हैं अठारह सौ इकहत्तर। अब भैया सत्तावन की क्रांति से नहीं भरा था तो अठारह सौ इकहत्तर में फिर आ गए कुहन काका। इन्होंने कहा कि अब हम भैया एक सिस्टम एंड बल्ब nematode खोज तो लिए हैं, लेकिन अब हम क्या करेंगे, किसी की दवा भी बनाना चाहते हैं। तो इन्होंने किया शुगर बीट जो सिस्ट nematode था, जिसकी खोज किसने की थी, सैट्स ने की थी, हेटेरोडोरा सैटी। अब हेट्रो अपने नाम पे रख दिया, सैट्स ने सैटी कर दिया उसको, हेटेरोडोरा तो जोड़ दिया। अब शुगर बीट सिस्ट nematode के लिए इन्होंने दवा बना दी कुहन ने, कहा कि ऐसा है कि सी एस टू गैस जो हमारी है अब सी एस टू गैस का हम प्रयोग करेंगे, इसको ठीक कर लेंगे। तो इन्होंने कंट्रोल के लिए सी एस टू गैस का प्रयोग कर लिया। अब आए टॉम गुड्डे। टॉम गुड्डे भैया गुड्डे वाला बिस्किट लेके आए थे, गुड्डे वाला बिस्किट लेके आए तो उन्होंने कहा कि हम दो किताबें लिख डालेंगे। 1933 में इन्होंने क्या किया, दो किताबें लिख डाली। अब दो किताबें लिख डाली जब 1933 में, तो plant parasitic nematode and disease they cause, एक किताब लिखी 1933 में, कौन सी, plant parasitic nematode and disease they cause. ठीक, दूसरी किताब लिखी soil and fresh water nematode, मिट्टी और भैया एकदम शुद्ध पानी में nematode, 1951 में किताब लिखी soil and fresh water nematode. ठीक, ये दो किताबें किसने लिखी थी, टॉम गुड्डे ने लिखी थी भैया, देख लेना इनको। आगे बात करते हैं, अब फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया, सबसे इंपॉर्टेंट। ये दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट कई बार पूछे गए। एक तो भैया डीडी और एक ईडीबी, ये दो भैया क्या है, निमेटिसाइड है, बड़ी गजब की निमेटिसाइड है। एक गजब की निमेटिसाइड जो है इनकी खोज किसने की थी, कई बार पूछा गया है। तो डीडी की खोज की थी कार्टर ने और ईडीबी की खोज की थी क्रिस्टी ने। तो भैया कार्टर दीदी जो थे, कार्टर दीदी जो थे, कार्टर दीदी ने क्या किया, दीदी की खोज कर दी। और डीडी मतलब क्या, वन थ्री डाइक्लोरोप्रोपेन और वन टू डाइक्लोरोप्रोपेन। भैया डाइक्लोरोप्रोपेन सेम है, बस एक के आगे वन थ्री लगा दो, एक के आगे वन टू लगा दो, सिंपल सी बात है। तो कार्टर ने क्या किया, वन थ्री डाइक्लोरोप्रोपेन और वन टू डाइक्लोरोप्रोपेन की खोज कर दी, निमेटिसाइडल प्रॉपर्टी जिसकी बता दी। हालांकि ये भैया डीडी मतलब ये फार्मूला था पहले से, लेकिन इसको बताया कि ये निमेटिसाइड में बड़ा बढ़िया काम करता है, इसकी खोज की थी कार्टर ने। उसके बाद 1945, दो साल बाद क्रिस्टी भी बैठे थे। क्रिस्टी ने कहा इसे कैसे हम भी खोज करेंगे। इन्होंने कहा कि हम एथिल डाइब्रोमाइड की खोज कर दी है। इन्होंने कहा कि ये भी भैया बहुत बढ़िया निमेटिसाइड है। तो दो निमेटिसाइड हमको बढ़िया बढ़िया मिल गए, कौन कौन से, डीडी और ईडीबी। इसके बाद 1956 में निमेटोलॉजिका एक पत्रिका है, क्या है, एक पत्रिका है निमेटोलॉजिका नाम की, किसने निकाली थी, European society of nematologist. Europe में एक सोसाइटी बनाई गई जिसका नाम था यूरोपियन सोसाइटी ऑफ निमेटोलॉजिस्ट। उस सोसाइटी ने क्या किया, एक पत्रिका अपनी निकालनी nematode पे शुरू की जिसका नाम था निमेटोलॉजिका। 1956 में ये काम हुआ। अब बात आती है 1961 की। 1961 में जी थॉर्न ने अपनी एक बढ़िया किताब लिखी जिसका नाम था प्रिंसिपल ऑफ Nematology. इतनी गजब की किताब, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, जी थॉर्न ने लिखी थी प्रिंसिपल ऑफ Nematology, जिसको इतनी गजब की किताब है कि उसको माना जाता है बाइबल ऑफ Nematology. बाइबल जो, अ, मतलब ईसाइयों का सबसे पवित्र ग्रंथ है, उसको माना जाता है बाइबल ऑफ Nematology. वो बाइबल है Nematology की, किसको, प्रिंसिपल ऑफ Nematology को किसने लिखी थी, जी थॉर्न ने लिखी थी। अब आए बार्बर। बार्बर 1901 में, बार्बर मतलब नौवा नाम, बाल काट रहे थे, बाल काटते उन्होंने एक भैया जड़ दिख गई, जड़ में दिख गया रूट not nematode मतलब मिलेडोगाइन स्पीसीज। इसको जो है इन्होंने कहाँ देखा, केरल में। केरल में भैया इन्होंने देखा चाय के पेड़, भैया चाय, चाय का पेड़ बड़ा गजब का देखे, इन्होंने देखा कि रूट not nematode उसके अंदर चाय में घुसा जा रहा है भैया जड़ के सहारे, तो देख लिया बार्बर ने, तो first plant parasitic nematode in India इसी को माना जाता है। तो बार्बर ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने भारत में पहला plant parasitic nematode खोजा था। भैया देखना कंफ्यूज करेगा, बार्बर हमारा इधर है देख लो, और ये हमारे जो ये हैं ये नीधम, नीधम विश्व में पहला खोजे थे और बार्बर भारत में पहला plant parasitic nematode खोजे थे, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक। नीधम ने जो नीधम थे उन्होंने विश्व में पहला plant parasitic nematode खोजा और बार्बर ने भारत में पहला plant parasitic nematode खोजा। इन्होंने खोजा था इंगुइना टेट्साई, इन्होंने जो खोजा वो क्या है, मिलेडोगाइन स्पीसीज। ठीक, किसमें खोजा, चाय में। कहाँ चाय कहाँ पैदा होती है, केरल में भैया, केरल में चाय पैदा हो रही थी, उसी चाय में इन्होंने देख लिया। ठीक, आगे बात करते हैं बटलर की। 1913 में बटलर ने क्या किया, उफरा डिजीज ऑफ राइस खोजा, इसे हम बोलते हैं डाइटिलेंचुलस इंग्वेस्टस। ठीक, क्रिस्टल ऑफ बंगाल में इसको बंगाल में खोज लिया था। ठीक, बंगाल में क्या किया, बंगाल में सबसे ज़्यादा क्या पैदा होता है, धान पैदा होता है। धान में इन्होंने देखा अफरा लग रहा है, एक अफरा डिजीज लग जा रहा है, तो अफरा डिजीज को इन्होंने खोज दिया कहाँ, बंगाल में। साइंटिफिक नेम क्या है, डाइटिलेंचस इंग्वेस्टस। ऐसे मिलने थे, मिलने ने क्या किया, इंगुइना टेट्साई को भारत में देखा सीड गाल, पंजाब में भैया पहले हालांकि खोज हो चुकी थी लेकिन भारत में मिलने ने देखा था। इंगुइना टेट्साई खोज किसने की थी, नीधम ने। पहला भैया nematode वही है जो प्लांट में खोजा गया है, लेकिन मिलने ने भारत में पंजाब में इसको देखा पहली बार। वासुदेव थे, वासुदेव ने क्या किया, मौल्या डिजीज देख लिया व्हीट में, हेटेरोडोरा एवेनी। ऐसे जोन्स थे, जोन्स ने क्या किया, पोटैटो सिस्ट nematode देख लिया, ग्लोबोडेरा रोस्टोचाइनेंसिस कहाँ देखा था, नीलगिरी तमिलनाडु, इंपॉर्टेंट है ये भी कई बार पूछा गया है। डीएफ जो एफ जी डब्ल्यू जोन्स हैं, इन्होंने क्या किया था, सबसे पहले खोजा था potato cyst nematode Globodera rostochiensis, याद रखना कहाँ खोजा गया था, नीलगिरी तमिलनाडु में खोजा गया था, कौन सा, ग्लोबोडेरा रोस्टोचाइनेंसिस। ऐसे भैया डिवीजन ऑफ Nematology पहली बार आईसीआर न्यू दिल्ली में बना था उन्नीस सौ छियासठ में, मतलब पहला डिपार्टमेंट जो बनाया आईसीआर वाले अपना कब बनाया, उन्नीस सौ छियासठ में। इकहत्तर में इन्होंने अपनी पहली पत्रिका nematode पे निकालनी शुरू कर दी, जिसका नाम था इंडियन जर्नल ऑफ Nematology. उन्नीस सौ इकहत्तर में स्टार्ट की थी पहली पत्रिका। ठीक, आगे अब भैया कुछ साइंटिफिक नेम याद कर लो, जितने हमारे इंपॉर्टेंट सारे इसमें दे दिए। इसके बाद Nematology में आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं, इतना पढ़ लो। अगर Nematology से जितने भी क्वेश्चन आएंगे इसी से आ जाएंगे, इससे बाहर से क्वेश्चन आने के चांस तो लगते नहीं है। ठीक, Moulla disease of wheat and cereal cyst nematode हमारा जो होता है हेटेरोडोरा एविनी इसको कहते हैं। मौल्या डिजीज को ही बोलते हैं सीरियल सिस्ट, किसके कारण होता है, हेटेरोडोरा एविनी के कारण। Slow decline disease of citrus, धीरे धीरे क्या होता है, सिट्रस का पौधा भैया सिकुड़ जाता है, स्लो डिक्लाइन होता है, तो इसे बोलते हैं टाइलेंचुलस सेमी पेनिट्रांस। ठीक, टाइलेंचस, टाइलेंचुलस सेमी पेनिट्रांस, बस टुकड़ों में याद कर लो, Tylenchulus semipenetrans. Seed gall nematode Anguina tritici सबको जानता, सबसे important. Stem and bulb nematode प्याज में लगता है, Ditylenchus dipsaci. Potato root knot nematode किससे होता है, देखो पोटैटो सिस्ट nematode अलग है और पोटैटो रॉट nematode अलग है। देखो सड़न हो रही है वो सिस्ट है, गांठ पड़ रही, तो गांठ और रॉट में अंतर है, ध्यान रखना। तो रॉट यानी सड़न हो रही तो किससे होगा, डाइटिलेंचस डिस्ट्रैक्टर से होगा। वही अगर पोटैटो सिस्ट होगा तो किससे होगा, ग्लोबोडेरा रोस्टोचाइनेंसिस से होगा। थोड़ा सा अंतर है, ध्यान रखना। मशरूम में हमारा nematode लगता है, इसे हम बोलते हैं डाइटिलेंचस तो है ही है, मैसिलियोफेगस हो गया, मैसिलियोफेगस हो गया। रूट नाट nematode हमारा किससे होगा, मिलेडोगाइन से होता है रूट नाट nematode. ठीक, मेलेडोगाइन स्पीसीज से होता है रूट नाट। ऐसे हमारा होता है रेनी फार्म nematode, किससे होता है? रोटी लेंचुलस रेनी फार्मिस। भैया रोटी, रोटी याद कर लो, उसके बाद कर लो लेंचुलस, रोटी लेंचुलस और रेनी फार्म है तो रेनी फार्म इससे हो जाएगा। बरोइंग डिजीज हमारा जो होता है, बरोइंग डिजीज, बरोइंग किससे होता है? रोडोफिलस सिमिलिस से होता है, रोडोफिलस स्पीसीज हम लोग लिख दिए। ऐसे हमारा root and rhizome rot of banana किससे होता है? रोडोफिलस सिमिलिस से होता है, सेम बात है भैया। देखो बरोइंग nematode में बहुत सारे प्रकार थे, ठीक, उसमें हमारा एक बनाना में सबसे इंपॉर्टेंट है जो है रूट एंड राइजोम रॉट, इसे हम बोलते हैं किससे? रोडोफिलस सिमिलिस से लगता है, ठीक। इतने हमारे जो इंपॉर्टेंट निमेटो-, nematode हैं, इनको आपको साइंटिफिक नेम याद करने पड़ेंगे, दस बारह हैं, याद कर डालो। एक दो क्वेश्चन जितने भी आएंगे इससे भैया, अगर जो क्वेश्चन इससे पढ़ेंगे तीन चार क्वेश्चन आने के चांस रहते हैं, तो तीन चार क्वेश्चन आपके हंड्रेड परसेंट हो जाने हैं इसी से, ठीक। इतना ही भैया इसका इंपॉर्टेंट रोल है। आगे जो है हम अब क्या बात करने वाले हैं, Entomology आपको पढ़ाना बाकी है। Entomology की जो है चार क्लासेस पांच क्लासेस जो भी हैं आपको कंप्लीट करवाई जाएंगी। आप जो है क्या करिए भैया, जितना हो सके इसको शेयर करिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके ये, ठीक। चलिए आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।